serbian dancing lady और एनाबेला, मुझे छोड़ दो, हम सबको छोड़ दो। अगर तुम हमें छोड़ दोगी ना तो हम लोग तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, याद रखना। तुमने शिनचैन के साथ बहुत ही बुरा किया। फ्रैंकलिन तुम लोग को नहीं छोड़ेगा, फ्रैंकलिन तुम लोग से बदला लेने जरूर आएगा।
<laughs> फ्रैंकलिन? फ्रैंकलिन तो कमजोर है, वो कभी नहीं आने वाला है बदला लेना हमसे। तुम लोग को नहीं पता क्या, हमारे पास एक हथियार है जिसका नाम है रेड लावा गॉड। ये ईविल जगह से आया है, नर्क से। और हाँ, ये मैं तुम लोग को बता देती हूँ, ये जो नर्क से आया हुआ लावा गॉड है ये किसी से नहीं डरता और ये सबसे ताकतवर है। याद रखना, इसे कोई नहीं रोक सकता, तुम्हारा फ्रैंकलिन भी नहीं। हाँ बेचारा शिनचैन तो यहाँ पे मारा जा चुका है, अब तुम सबकी बारी, तुम सब लोग भी मरोगे, याद रखना। मेरे से serbian dancing lady और ये रेड लावा गॉड से अभी तक कोई नहीं बचेगा, तुम सब भी नहीं। हम लोग इस जगह को पूरे तरीके से खत्म कर देंगे, फिर नया दुनिया बनाएंगे <laughs> जहाँ पे सीधा सीधी हम ही लोग राज करेंगे, तुम सब लोग वहां पे गुलाम हो गए। <laughs> बेचारा शिनचैन, इसकी तो बलि चढ़ गई, वो भी किसके लिए? ये रेड लावा गॉड के लिए। <laughs> अब तुम सब लोग के लिए भी बलि चढ़ाऊंगी मैं, <laughs> जिससे हम लोग और नर्क से गॉड लेके आएंगे और पूरे लॉस सैंटोस को खत्म कर देंगे। <laughs> हमें रोकने वाला कोई नहीं। लावा गॉड, लॉस सैंटोस की बर्बादी शुरू कर दो। <laughs> ये मेरा सारा बात मानता है।
ओ नो, अगर ऐसा ही चलता रहा तो लॉस सैंटोस और पूरा का पूरा पृथ्वी तबाह हो जाएगा। उसके बाद ये लोग जो चाहते हैं वो सच में हो जाएगा और हम सब लोग मिट जाएंगे। हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। क्या करें क्या करें दोस्तों, जल्दी से सोचो।
आइला आयरन मैन सर जी, हम लोग कुछ नहीं कर सकते, हम लोग तो ये पिंजड़े के अंदर कैद है। जो भी करेगा फ्रैंकलिन करेगा। फ्रैंकलिन तुम कहाँ हो यार, प्लीज जल्दी से आओ हमारी मदद के लिए।
जैसा आप कहे serbian dancing lady, अब लॉस सैंटोस में होने वाला है बर्बादी। ये देखिए, आपके कहने पर मैंने पूरे के पूरे लॉस सैंटोस में मीटियोर शावर शुरू कर दिया है। अब पत्थरों की बारिश होगी और पूरा का पूरा लॉस सैंटोस बर्बाद होगा। <laughs>
<laughs> अवेंजर्स, अपने आसपास देखो, बर्बादी शुरू हो चुकी है। अब बताओ तुम ये बर्बादी को कैसे रोकोगे? कौन रोकेगा? तुम्हारा फ्रैंकलिन लुलु पुलु लुलु पुलु, वो तो आने नहीं वाला है। हाँ अब देखना अवेंजर्स, हम लोग क्या करते हैं। हम लोग पूरे के पूरे लॉस सैंटोस को इसी तरीके से बर्बाद कर देंगे, फिर पूरी की पूरी पृथ्वी, उसके बाद हमारा ही राज होगा, एनाबेला डॉल और serbian dancing lady का। <laughs>
फ्रैंकलिन, हमें तुम्हारी सच में जरूरत है, जल्दी से आ जाओ। देखो लॉस सैंटोस में चल क्या रहा है। फ्रैंकलिन तुम कहाँ पे हो यार, जल्दी से आ जाओ।
फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूँ तुम सबको बचाने के लिए और ये एनाबेला डॉल और serbian dancing lady को खत्म करने के लिए, साथ ही साथ ये लावा गॉड को भी। <laughs> कैसे हमें रोकोगे? जरा आसपास तो देखो, तबाही मची हुई है, तुम हमें रोकोगे कैसे? हाँ तुम्हारे पास इतनी पावर भी है, नॉर्मल से इंसान अपने शिनचैन भाई को तो बचा नहीं पाए, बड़े आए हमें रोकने के लिए।
मुझे इसका बहुत दुख है कि मैं यहाँ पे शिनचैन को नहीं बचा पाया। तुम लोगों ने शिनचैन को मार दिया, बट मैं याद रखना शिनचैन का जो मौत है वो खाली नहीं जाने दूंगा। मैं तुम दोनों को खत्म करके रहूंगा, साथ ही साथ ये बड़े से लावा गॉड को भी देख लेना, मैं तुम लोग को छोड़ूंगा नहीं। <laughs> कैसे? अभी बताता हूँ। आइस गॉड, ये मीटियोर शावर को खत्म कर दो और अपना पावर दिखाओ। ये देखो भाई, यहाँ पे हर जगह मीटियोर शावर बंद हो चुका है और भाई बर्फ ही बर्फ आ चुका है, क्योंकि serbian dancing lady और एनाबेला डॉल, तुम अगर नर्क से ये लावा गॉड को ला सकती हो तो मैं भी गाइजर स्वर्ग से ये बड़े से आइस गॉड को लेकर के आया हूँ। ये पता है बहुत ताकतवर है और ये मेरा दोस्त है। अब ये और मैं मिलकर के तुम्हें छोड़ने नहीं वाले। ये देखो दोस्तों, हमारा जो आइस गॉड है वो गाइजर कितना ही बड़ा और कितना ही खतरनाक है। लावा गॉड को खत्म करने के लिए एकदम परफेक्ट है। <laughs> ये क्या हुआ? फ्रैंकलिन के पास भी एक गॉड है, वो हम लोग से ज्यादा अच्छा गॉड है। एनाबेला डॉल, अब क्या करेंगे? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। हाँ, तुम चिंता क्यों करती हो serbian dancing lady, चाहे फ्रैंकलिन के पास कोई भी गॉड आ जाए, लेकिन फ्रैंकलिन मेरे से ज्यादा ताकतवर नहीं है। मैं रुको अपनी ताकत इसे दिखाती हूँ, मैं इसे भी खत्म कर दूंगी। रुको, ये देखो मेरी ताकत।
ओह गाइस यार, इसके पास तो कमाल की ताकत है। ये देखो भाई यार, इसके पास देख रहे हो बहुत ही ज्यादा ही बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली ईविल ताकत है। अब गाइजर ये हमें छोड़ेगी नहीं।
हाँ, तुम्हें क्या लगा कि तुम एक गॉड ला करके हमें रोक पाओगे? नहीं फ्रैंकलिन नहीं, तुम हमें नहीं रोक सकते। ये लो मार खाओ।
ओ नो गाइजर, इसके पास तो सच में बहुत ताकतवर है। ये देखो,
तुमने बहुत ही बुरा किया इस गॉड को ला करके। अब देखो तुम्हारा शिनचैन तो मर गया, अब साथ ही साथ अवेंजर्स लोग भी मरेंगे और तुम खड़े खड़े कुछ भी नहीं कर पाओगे। देखना फ्रैंकलिन, ये लो अवेंजर्स लोग तुम भी मरो, ये लो।
फ्रैंकलिन बचाओ फ्रैंकलिन, ये तो हमें मार रही है, वो भी बहुत ही बेरहमी से। बचाओ फ्रैंकलिन हमें।
हाँ, तुम नहीं बचा पाओगे फ्रैंकलिन, चाहे कुछ भी हो जाए।
ओ नो गाइस यार, मैं तो यहाँ पे कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास शक्ति नहीं है। प्लीज आइस गॉड प्लीज, मुझे यहाँ पे शक्ति चाहिए, क्या आप मुझे शक्ति दे सकते हैं?
हाँ फ्रैंकलिन, मैं तुम्हें शक्ति दे सकता हूँ। ये लो मेरी तरफ से शक्ति। अब तुम यहाँ पे एनाबेला डॉल और serbian dancing lady को भी हरा पाओगे अपनी शक्ति से।
ये क्या दोस्तों, मेरे अंदर से रोशनी निकल रहा है। लगता है गाइजर मुझे यहाँ पे शक्तियां मिलने वाली है। चलो देखते हैं। अरे दोस्तों ये क्या, यहाँ पे गाइजर आइस गॉड ने मुझे तो गाइजर गॉड वाली शक्तियां दे दी है। शुक्रिया। अब मैं यहाँ पे एनाबेला डॉल और serbian dancing lady को सबक सिखाता हूँ। आइंदा वो लोग मेरे दोस्तों को कभी हाथ नहीं लगाएंगे।
अभी तुम्हारी शक्तियां खत्म नहीं हुई है फ्रैंकलिन, अभी एक और शक्तियां बाकी है। अपनी शक्तियों को महसूस करो।
अच्छा ऐसी बात है क्या, चलो देखते हैं और मेरे पास कौन सी शक्ति आ गई है दोस्तों। एक सेकंड गाइजर, ये क्या, मेरे पास तो यहाँ पे एंजल वाली विंग्स आ गई हैं। शुक्रिया आइस गॉड, आपने मुझे बहुत अच्छी अच्छी शक्तियां दी हैं। अब आएगा ना मजा।
अब गाइजर चलो यहाँ पे गाइजर सबक सिखाते हैं, मतलब कि यहाँ पे एनाबेला डॉल और गाइजर serbian dancing lady, जो शक्तियां तुम्हारे पास थी उससे कहीं ज्यादा शक्तियां मेरे पास आ चुकी हैं। अब मैं तुम लोग दोनों को छोड़ देने वाला। अब बताओ क्या करोगी तुम? ये देखो मेरे पास यहाँ पे एंजल विंग्स आ चुकी है। अब मैं तुम लोग को छोड़ूंगा नहीं, मैं तुम्हें यहाँ पे खत्म कर दूंगा, जला दूंगा। हाँ तुम मुझे कुछ नहीं कर सकते, चाहे कुछ भी हो जाए। इतना बड़ा लावा गॉड नहीं देख रहे क्या? वो तुम्हें छोड़ेगा नहीं। अच्छा ये लावा गॉड, ये लावा गॉड की तो ऐसी की तैसी मैं बताता हूँ। सबसे पहले गाइजर ये लावा गॉड को ही खत्म करता हूँ मैं। बहुत होगी ये लावा गॉड, लावा गॉड। अब ये नर्क से आया हुआ लावा गॉड नर्क में भेजता हूँ मैं। ये देखो गाइजर ये लावा गॉड की तो ऐसी की तैसी, ये लो। मैंने गाइजर लावा गॉड को हिला दिया, ये देखो। और गाइजर ये लावा गॉड नीचे गिर रहा है। शक्ति देख रहे हो मेरी भाई, मैंने गाइजर एक ही टक्कर में लावा गॉड को जमीन के नीचे गाड़ दिया। ये देखो अभी भी लावा गॉड जमीन के नीचे जा रहा है। जाओ और नर्क में जाओ, मेरी ताकत बहुत है। ये लो, मरो अच्छे से मरो, ये लो, आइंदा कभी आना मत दोबारा। ये लो। फाइनली गाइजर मैंने यहाँ पे लावा गॉड को नर्क के अंदर गाड़ दिया है। अब गाइजर चलो एनाबेला डॉल से बात करते हैं। क्यों एनाबेला डॉल बहुत बोल रही थी, अब बताओ मैंने यहाँ पे नर्क के अंदर गाड़ दिया है, वो भी तुम्हारे शक्तिशाली लावा गॉड को। अब बताओ अब तुम क्या करोगी? हैं, ये तो इम्पॉसिबल है, ये तुमने कैसे किया? ये तो हो नहीं सकता, तुमने ये कैसे किया? अभी तो देखो मैं क्या क्या करता हूँ। तुमने मेरे सिंचन को मारा जो बहुत ही बुरा किया है, अब उसका बदला मैं लूंगा। ये लो, मैं तुम्हें जला दूंगा पूरे तरीके से। ये लो जलो। मैंने गाइजर यहाँ पे एनाबेला डॉल को जला करके राख कर दिया है। अब गाइजर बारी है यहाँ पे serbian dancing lady की। क्यों serbian dancing lady, तुम्हें छोड़ दिया जाए या फिर मार दिया जाए? दोस्तों आप ही लोग बताओ कमेंट करके कि serbian dancing lady को क्या किया जाए, छोड़ दिया जाए या फिर मार दिया जाए? <laughs> छोड़ दिया जाए, मुझे माफ कर दो। अच्छा ये बात तुमने सिंचैन को कही थी क्या? सिंचैन को तुमने कही थी क्या ये बात कि छोड़ दिया जाए और मुझे माफ कर दो? नहीं, तुमने नहीं की थी। अब मैं तुम्हें क्यों छोड़ूं, मैं तो तुम्हें मारूंगा। serbian dancing lady, अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, इधर आओ। तुमने यहाँ पे सिंचैन को मारा है, अब मैं तुम्हें मारूंगा। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, क्या तुम्हें मार दिया जाए या फिर छोड़ दिया जाए? क्या कहती हो? <laughs> छोड़ दिया जाए प्लीज। तुमने क्या सिंचैन के साथ ऐसा किया था? सिंचैन के साथ तो नहीं किया था तुमने ऐसा। सिंचैन इतना गिड़गिड़ाया था कि उसे छोड़ दो छोड़ दो, बट तुमने अपने फायदे के लिए, लॉस सैंटोस की बर्बादी के लिए तुमने सिंचन को मार दिया। अब बताओ ये कैसा न्याय है? तुमने सिंचन को मार दिया और मैं तुम्हें छोड़ दूं? नहीं नहीं नहीं, ये कतई ऐसा नहीं हो सकता। बताओ बताओ। <laughs> छोड़ दो, मैं तुम्हें बता दूंगी कि सिंचन को जिंदा कैसे कर सकते हैं। तुम दोबारा सिंचन को जिंदा कर सकते हो। एक सेकेंड, क्या ये सच बात है? हाँ ये सच बात है, लेकिन तुमको वादा करना पड़ेगा कि तुम मुझे नहीं मारोगे। देखो मारूंगा मैं तो पक्का, क्योंकि यहाँ पे सब लोग कह रहे हैं कि तुम्हें छोड़ने का नहीं है। जब जब मैं तुम्हें छोड़ा हूँ तब तब तुम लॉस सैंटोस को बर्बाद करने के लिए आए हो। मारूंगा मैं तो जरूर, बट मुझे ये बताओ कि सिंचन को कैसे जिंदा कर सकते हैं, जरा बता दो।
शिनचैन की आत्मा नर्क में कैद है, तुम्हें नर्क में जाना पड़ेगा और उसकी आत्मा को आजाद करना पड़ेगा। जैसे तुम आजाद कर दोगे वैसे ही तुम शिनचैन को बचा लोगे, और ये समय तुम्हारे पास बहुत ही कम है। अच्छा ऐसी बात है क्या? तो ठीक है, लेकिन ये बात याद रखना serbian dancing lady, मैं तुम्हें छोड़ने नहीं वाला, मैं तुम्हें खत्म करने वाला हूँ। ये लोग अंदर जाओ। दोस्तों फाइनली यार मैंने serbian dancing lady को ये पिंजड़े के अंदर कैद कर दिया है। अवेंजर्स लोग, मुझे अपने शिनचैन को बचाने का एक लास्ट मौका मिला है। क्या करूं, नरक में जाकर के शिनचैन की आत्मा को आजाद कर दूं क्या?
हाँ फ्रैंकलिन, यही लास्ट मौका है, तुम्हें जाना चाहिए शिनचैन को आजाद करने के लिए। अगर तुम नहीं गए तो हम लोग शिनचैन को कभी नहीं बचा पाएंगे। एक सेकेंड, हमारे पास समय भी कम है। फ्रैंकलिन तुम जाओ, तुम्हारे पास अभी बहुत पावर है, तुम नर्क में जाके शिनचैन को बचा सकते हो।
ठीक है ठीक है, शुक्रिया
शुक्रिया आयरन मैन, मैं जाता हूँ नर्क के लिए। दोस्तों चाहे कुछ भी हो जाए, मैं यहाँ पे शिनचैन को बचा के ही रहूंगा।
तो चलो तो गाइस यार नर्क में चलते हैं।
भाई मुझे यहाँ पे जल्दी जल्दी जाना पड़ेगा क्योंकि शिनचैन
मुसीबत में है। शिनचैन मैं आ रहा हूँ तुम्हें बचाने के लिए,
चाहे कुछ भी हो जाए। दोस्तों फाइनली यार मैं नर्क में आ चुका हूँ। एक सेकेंड, यहाँ का मौसम तो गाइजर बहुत ही खतरनाक लग रहा है। देख रहे हो गाइजर यहाँ का मौसम सच में यार बहुत ही डेंजर है। और गाइजर यहाँ पे मेरी यार एंजल वाली पावर भी काम नहीं आएगी जो गाइजर आइस गॉड ने मुझे दी थी, क्योंकि यार ये पावर नर्क में आकर के बेकार है। अब गाइजर मुझे यहाँ पे कुछ भी करके शिनचैन को ढूंढना पड़ेगा। शिनचैन तू कहाँ है यार? भाई देख रहे हो आसपास में हर जगह ही हर जगह कितना डरावना सीन चल रहा है, मुझे तो डर लग रहा है। गाइस एक सेकेंड, सामने तीन जन कौन है? ओके ये तो गाइस लगता है नर्क के भूत है। अरे यार मुझे डरना चाहिए? नहीं नहीं मैं डरूंगा नहीं, अगर डर गया तो ये लोग मुझे और डराएंगे। और तुम लोग तीनों मुझे जल्दी जल्दी शिनचैन का रास्ता बता दो, तो वरना जो मेरे रास्ते में आएगा वो मारा जाएगा।
अच्छा अच्छा, तुम्हें शिनचैन चाहिए? <laughs> बहुत लेट हो चुके हो।
हाँ बहुत लेट हो चुके हो, शिनचैन तो अब पूरे तरीके से मिटने वाला है।
शिनचैन को बचाना अब इम्पॉसिबल है।
एक सेकेंड, ये क्या ये लोग बोल रहे हैं? मुझे जल्दी बताओ कि शिनचैन कहाँ मिलेंगे, तो वरना मैं तुम लोग तीनों का मुंह तोड़ दूंगा। हाँ शिनचैन पता है यहाँ के सबसे बड़े वाले गॉड रेनबो गॉड के मुंह के अंदर जा चुका है, अब वो पेट के अंदर जाने वाला है। तुम शिनचैन को नहीं बचा सकते।
हाँ और वो गॉड से भी नहीं लड़ सकते। <laughs> वो गॉड बहुत बड़ा है, चाहे कुछ भी हो जाए आप शिनचैन को भूल जाओ, तुम रेनबो गॉड से नहीं लड़ सकते।
Rainbow god? Shinchan rainbow god के कब्जे में है। ओ नो गाइजर, मुझे जल्दी जाना पड़ेगा रेनबो गॉड के पास। गाइजर यहाँ का मौसम तो देखो कितना खराब है, और गाइजर शिनचैन भाई रेनबो गॉड के कब्जे में है, मुझे जल्दी जाना पड़ेगा। चलो चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। तो गाइजर अगर आपको यहाँ पे कहीं भी रेनबो गॉड नजर आए ना तो प्लीज यार मुझे कमेंट करके बताना। मुझे गाइजर आसपास रेनबो गॉड तो नजर ही नहीं आ रहा। अगर रेनबो गॉड नहीं मिला ना दोस्तों तो मैं यहाँ पे शिनचैन को नहीं बचा पाऊंगा। रेनबो गॉड तुम कहाँ पे हो? एक सेकंड गाइजर, ये क्या, यही तो नहीं है वो रेनबो गॉड जिसके गाइजर हर जगह से कलर चमक रहे हैं। लगता है गाइजर यही है। चलो मुझे जल्दी जाना पड़ेगा भाई यार इस जगह के अंदर। चलो चलो जल्दी चलो। फाइनली गाइजर मैं यहाँ पे नर्क का सबसे ईवल गॉड को ढूंढ चुका हूँ। अब गाइजर बस मुझे यहाँ पे शिनचैन को बचाना पड़ेगा। ये इतना खतरनाक ईवल गॉड है ना दोस्तों, इसके पास भी गाइजर मैं खड़ा नहीं हो पा रहा हूँ। अब मैं क्या करूँ गाइस, मुझे अपनी शक्ति निकालनी पड़ेगी, चाहे यार मैं मर भी क्यों ना जाऊँ। मैं अपनी शक्ति को एक्टिवेट कर रहा हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए। ओके मैंने यहाँ पे अपनी शक्ति को एक्टिवेट कर दिया उड़ने वाला। अब गाइजर मैं उड़ सकता हूँ। तो चलो तो गाइजर ऊपर चलते हैं और ये गॉड को बोलते हैं कि शिनचैन मुझे दे दो, तो वरना मैं ये गॉड को छोड़ूंगा नहीं। गॉड मुझे यहाँ पे शिनचैन दे दो, तो वरना मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा।
तुम्हें पता भी है कि तुम किससे बात कर रहे हो? तुम नर्क में हो और तुम मुझसे ऐसे बात नहीं कर सकते। शिनचैन नहीं मिलेगा, शिनचैन अब मेरे पेट में जाएगा।
फ्रैंकलिन भैया बचाइए, ये पता है मुझे अपने पेट के अंदर डालने वाला है। चिंता मत कर शिनचैन, मैं आ चुका हूँ, मैं तुम्हें नहीं कुछ होने दूंगा। मैं अपनी शक्तियां से ये गॉड को खत्म करके रहूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। ये लो गाइस, इसे कुछ नहीं हो रहा। अब मैं क्या करूं, मेरी ये छोटी मोटी शक्तियां से कुछ नहीं होगा, मुझे यार कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। मैं गाइस से कितना भी कुछ कर लूं, इसे यार कुछ नहीं हो रहा है। अब गाइस मुझे अपनी सबसे शक्तिशाली ताकत का इस्तेमाल करना पड़ेगा, अपनी पूरी की पूरी। ये लो शक्तिशाली ताकत। मैंने गाइजर अपनी शक्तिशाली ताकत से इसे घुमा डाला। और बता मजा आया कि नहीं आया? मैंने गाइजर इसे पूरे तरीके से घुमा डाला। अब गाइजर फाइनली मैं शिनचैन को बचा पाऊंगा। ये दो गाइजर शिनचैन यहाँ पे बच चुका है। चल शिनचैन अब जल्दी से चलते हैं असली दुनिया में, लेट्स गो। फाइनली फ्रैंकलिन भैया मैं जिंदा हो गया। हाँ यार शिनचैन जिंदा हो चुका है। ये देखो फाइनली गाइजर मैंने यहाँ पे नर्क से शिनचैन को बचा लाया। अब गाइजर यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है, सब चीज गाइजर नॉर्मल हो चुका है। serbian dancing lady को भी गाइजर मैंने यहाँ पे मार दिया है। ये बोल रही थी कि मैं इसे छोड़ दूं, बट गाइजर मैं नहीं छोड़ने वाला इस बार, मैं इसे मार ही दिया फाइनली। क्योंकि गाइजर हर बार छोड़ छोड़ करके भाई ये हमेशा नया नया कुछ लेके आ जाती थी हमें खत्म करने के लिए। इस बार फाइनली मैंने serbian dancing lady को भी मार दिया है। क्यों अवेंजर्स मैंने सही किया ना? फ्रैंकलिन वैसे बोला जाए तो तुमने गलत किया है। क्यों गलत क्यों किया? क्योंकि अब serbian dancing lady का बदला लेने के लिए बहुत लोग आने वाले तुम्हारे पीछे, इसलिए याद रखना। ओ नो, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है, मेरे पास तो सुपर पावर है, मैं वो लोग से भी निपट लूंगा। अब चलो गाइजर serbian dancing lady को ठिकाने लगाते हैं। मतलब गाइजर वो तो अब मर चुकी है, अब गाइजर इसे जमीन के अंदर गाड़ते हैं। क्यों शिनचैन अवेंजर्स? अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, चलिए ये आखिरी काम भी कंप्लीट करते हैं। हाँ हाँ जल्दी चलो जल्दी चलो। चलो गाइजर फाइनली आ चुके ग्रेव के अंदर। अब गाइजर इसे ना गाड़ देते हैं। ओके फाइनली यार हम लोग ने यहाँ पे serbian dancing lady को गाड़ दिया है। अब गाइजर यहाँ पे सब चीज नॉर्मल हो चुका है। क्यों शिनचैन? अरे हाँ फाइनली हम लोग ने लॉस सैंटोस को बचा लिया फ्रैंकलिन भैया। मैंने बचाया अकेले अकेले, क्योंकि तुम सब लोग तो फंस ही चुके थे। क्यों दोस्तों, I hope guys आपको आज का एपिसोड पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना कि हम लोग ने गाइजर जो serbian dancing lady के साथ किया वो सही था कि गलत था। अब चलो गाइजर अब नॉर्मल सी जिंदगी जिएंगे लॉस सैंटोस में, अब कोई भी दिक्कत नहीं होगी। फिलहाल तो यही है, अब पता नहीं इसके पीछे भी कोई दिक्कत हो। अब पता नहीं गाइजर आने वाले दौर में क्या होने वाला है। आप लोगों को क्या लगता है कमेंट करके बताना। अगर गाइजर एपिसोड पसंद है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना।
मिलते हैं गाइस नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए take care and good bye दोस्तों।